नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि आत्मलोक में जो वक्त है वो किस तरीके से गिना जाता है। जैसे पृथ्वी पर 24 घंटे बीत गए, मतलब एक दिन बीत गया, या फिर 60 सेकंड का एक मिनट होता है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर गिनती करते हैं वक्त की। लेकिन आत्मलोक में ये वक्त किस तरीके से आखिर होता है, वहाँ पर क्या घंटों के हिसाब से सब चलता है, या फिर वहाँ पर जो दिन होता है वो कितने समय का होता है, तो इसके बारे में आज हम जानकारी लेंगे। सबसे ज़्यादातर दोस्तों जो भी आत्माओं ने मतलब बात करी है, तो ज़्यादातर सबसे ज़्यादा आत्माओं ने भी और हिंदू धर्मशास्त्र में भी ये कहा गया है कि जो वक्त है वो पृथ्वी पर बहुत ही तेज़ गति से चलता है। मतलब सिर्फ हिंदू धर्मशास्त्र नहीं, लेकिन अगर हम आत्माओं की भी बात करें तो उन्होंने भी सेम ऐसे ही कहा है कि जैसे पृथ्वी पर वक्त चलता है वैसे मतलब वैसे वक्त सारी दुनिया में, मतलब दुनिया मतलब ये जो इस दुनिया के परे जो है आत्मलोक की दुनिया, वहाँ पर इतना तेज़ गति से वक्त नहीं चलता। बहुत सारी आत्माएँ ऐसे भी कहती है कि उनके लिए कभी कभी एक जो घंटा है वो पृथ्वी के दस बरस के बराबर भी शायद हो सकता है। लेकिन आत्मलोक में इस तरीके से वक्त नहीं गिना जाता जैसे यहाँ पर घड़ी से हम गिनते हैं। आत्मलोक में जो वक्त होता है दोस्तों, वो सारा सारी चीज़ों चीज़ें हैं वो इंसान के मानवीय मतलब जो उनकी जैसी दशा होगी, मानव मतलब जिस तरीके से उनकी अंतरात्मा की जो दशा होगी, मानवीय भी हम नहीं कह सकते, अंतरात्मा कह सकते उसको, तो उस दशा के जैसे वहाँ पर वो हो सकता है। मतलब क्या है कि कुछ आपको कुछ समझो, आपका आराम करना है और आपको आराम की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। आप बहुत ही ज़्यादा थके हैं और रात के दो बज गए हैं, आपने बहुत सारा काम किया और सुबह आपको पाँच बजे जाना है, तो आपको भी पता है कि आपको आराम की सख्त ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर क्या होने वाला है कि तीन घंटे में आपको जाना ही पड़ने वाला है। आप सो या फिर ना सो, पाँच बजे उठकर आपको जाना है। मतलब क्या है कि यहाँ पर आपको आराम उतना नहीं शायद मिलने वाला है जितनी आपको ज़रूरत है। लेकिन आत्मलोक में वैसा नहीं होता। आत्मलोक में अगर आपको समझो दस घंटे की नींद बहुत ही अच्छी चाहिए आपको, मतलब बिना मतलब बहुत आप बहुत ज़्यादा थके और उतनी आपको आपको समझो आराम चाहिए, तो वहाँ पर वो दस घंटे जैसा आराम वहाँ पर आपको आराम से मिल सकता है। मतलब क्या है कि आपकी जो ज़रूरत है वो वहाँ पर ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और दिन और रात वहाँ पर कैसे होते हैं, जो निचले स्तर के जो आत्मा मतलब लोक है वहाँ पर दिन ज़रा भी नहीं होता पहले दूसरे और तीसरे लोक में, चौथे लोक में दिन और रात हो सकता है। लेकिन जो उसके ऊपर के लोक है वहाँ पर जो आत्मा होगी उसकी मनस्थिति जैसे उसको चाहिए उस तरीके से वो मतलब उस चीज़ को मतलब देख सकती है। जैसे उसको अगर सोना है, आराम करना है, तो अगर पृथ्वी पर उसने बहुत सारे मतलब जीवन चयन किए हैं तो उसको एक आदत सी बन जाई होगी, बन गई होगी कि रात में उसको सोना है, तो उस तरीके से उस रात का अगर वो इमेजिन करे या फिर चाहे कि रात हो, तो वैसा वातावरण वहाँ पर अपने आप उसके लिए तैयार हो जाएगा। वो उसी वातावरण उसके लिए तैयार होगा दोस्तों, असल में ही एकदम रात होगा ऐसा नहीं है। उसके लिए वो उस तरीके से वातावरण तैयार होगा और उसके बाद वो आराम कर सकता है। तो इस तरीके से वहाँ पर मतलब जो वक्त है वो कटता है। लेकिन अगर हम पृथ्वी के लिहाज से देखा जाए तो वो वहाँ पर बहुत ही स्लो होता है वक्त। इसलिए यहाँ की जो आत्माएँ होती है वो कभी कभी बहुत सारे सालों तक, मतलब तीन सौ चार सौ साल कुछ आत्माएँ पृथ्वी पर रहती है लेकिन उनको लगता ही नहीं कि इतना समय बीत गया ऐसे। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें क्यों होती है? क्योंकि जैसे मानव दशा में हम वक्त को देखने की कोशिश करते हैं, आज का दिन चला गया, कल का दिन आया, उस तरीके से आत्मा नहीं विचार करती। उसके मतलब उसका जो परिमाण है वो थोड़ा सा अलग होता है और ज़्यादातर उसकी जो मनस्थिति है उसको ही वो सारी चीज़ें उस तरीके से देखती है। तो आत्मलोक में जो वक्त है दोस्तों वो पृथ्वी से थोड़ा सा धीमा ही चलता है अगर देखा जाए तो, लेकिन फिर भी वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें होती है जैसे किसी चीज़ की किसी को ज़रूरत है तो तेज़ गति से वहाँ पर कर सकते हैं। इसका आपको एक उदाहरण देता हूँ कि विस्पी औरतों की कहानी में आपने देखा होगा कि सूरदास को मदद करने के लिए जो आत्मा आई थी वो तुरंत आ गई थी। ऐसा नहीं है कि आत्मालोक में समय आराम से बीतता है, मतलब उसको आने के लिए उसके हिसाब से वो जल्दी आई, लेकिन पृथ्वी पर तब तक तो एक दो साल बीत गए होंगे, ऐसा नहीं। उनको भी पता होता है कि पृथ्वी का किस तरीके से कार्य करना है, तो उस तरीके से वो बहुत ही एकदम परफेक्ट टाइम में कार्य करते हैं। लेकिन अगर हम आत्मालोक में अगर रहेंगे कुछ मतलब सालों तक या फिर कुछ समय तक, तो वहाँ पर सेम पृथ्वी जैसा वक्त नहीं होगा, वहाँ पर कुछ ऐसे स्लो ही वक्त चला जाएगा और वहाँ पर आत्मा पूरी तरीके से खुलकर जीती है, इसलिए वहाँ पर उसको ज़रा भी दुख नहीं होता जैसे पृथ्वी पर मजबूरियाँ वगैरह होती है। लेकिन अगर पृथ्वी के लिहाज से देखा जाए तो वहाँ पर थोड़ा सा धीरे मतलब समय चलता है और वहाँ पर उसकी जो मानसिक अवस्था होगी उसके ही तरफ उसके ही तरीके से मतलब वक्त जो है वो चलता रहता है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।